नमस्कार आप सभी का आप सभी के अपने चैनल जैगरुदेव उत्राखंट पर एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है कामना करते हैं कि आप और आपके परीजन सभी स्वस्थ होंगे इसी कामना के साथ बढ़ते हैं आज के अद्बुत क्रमा क्यूर तो आज हम बात करने वाले हैं महराज जी के द्वारा बताए गए चार ऐसे नियमों की चार ऐसे अद्बुत बातों के विशह में जो की महराज जी ने हम सभी के कल्यान के लिए बताए गई हैं इसके अलावा महराजी कहते हैं कि जो व्यक्ति ये चार नियमों को मान लेता है यानि कि अगर ये चारों चीज़ें ईश्वर की कृपा से आपके जीवन में अवतरित हो जाती हैं तो आपको इन चार बातों का यह ध्यान रखना है कि जीवन में कभी भी इनका सांथ नहीं छो देते हैं तो जीवन में आपको बहुत पश्टाना पढ़ सकता है क्योंकि ये वो चार नियम हैं ये वो चार बाते महराजी द्वारा बताई गई हैं जो कि आप अपने जीवन में सफल होने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं उप्योग कर सकते हैं तो आईए बिना समय आपको बताने जा रहा हूं महराजी ने कहा है कि यदि जीवन में इश्वर की कृपा के चलते आपको गुरू का सानेद्य मिल जाता है यदि आप अपने गुरू को खोजने में गुरू का जीवन में प्रवेश कराने में सफल हो जाते हैं तो आप यह मान लीजिए कि जिस इश्वर की प्राप्ति किसी को हो जाती है ऐसा ही सानेद्य होता है श्री महा गुरू का आपके गुरू कोई भी हो सकते हैं वे महराजी भी हो सकते हैं आपके सिक्षक भी हो सकते हैं आपके माता पिता भी हो सकते हैं जिन कोई भी आप अपने जीवन में जिनको गुरू का स जीवन में कभी भी अपने गुरु का सांध नहीं चोड़ना चाहिए जीवन में चाहे किसी भी पद को किसी भी प्रतिष्ठा को यदी आप राप्त कर लें जो व्यक्ति आज इवन अपने गुरु के गुरु मंत्रों के द्वारा जीवन में आगे बढ़ता है ऐसे व्यक्ति को कोई भी शक्ति पराजित नहीं कर सकती और ऐसा व्यक्ति सीड़ी दर सीड़ी अपने जीवन में सफलता के क्रम को प्राप्त करता रहता है तो इसलिए जीवन में यदी आप गुरू खोजने में काम्याब हो जाएं तो उसके फल स्वरूप जीवन में गुरू के सानिद्ध का आजीवन आरंधे आजीवन गुरू से मार्दरशन प्राप्त करें और आजीवन अपने गुरू का सम्मान करें आप चलते हैं दूसरे बिंदू की ओर महराजी कहते हैं कि यदी जिस प्रकार से आपके जीवन में गुरू का अवतरण होता है यदी इश्वर की कृपा से आपको इश्वर की भक्ती यदी प्राप्त हो जाए जीवन का सबसे मूल स्वरूप यही है कि हर व्यक्ति चाहता तो है कि इश्वर की भक्ती आजाए लेकिन प्रयासरत होने के बावजूत भी इश्वर की भक्ती हर किसी को नहीं मिलती यदी आप उन भाग्यवान लोगों में से एक हैं जिसको इश्वर की भक्ती प्राप्त हो गई हो तो इश्वर की भक्ती इश्वर का सानिध्य और पुसरण करके जीवन में चलने वाला व्यक्ति भी सदैव कामिएब होता है अज व्यक्ति यश को कीरती को जीवन के भाग्य को और जीवन के सत्य को भी प्राप्त करने में सफल रहता है तो यदि आपको जीवन में कभी इश्वर की भक्ति यदि प्राप्त हो जाए तो कभी भी इश्वर की भक्ति को छोड़ोना समझ लीजिए ऐसा ही होगा कि जैसे आपको जीवन में सब कुछ मिल गया हो लेकिन आपने उस सब चीज की समरिद्धी की प्राप्ती करने की बजाए उस समरिद्धी से मुख मोड लिया हो तो इतना अशुब होता है ऐसा करना जो व्यक्ति इश्वर की भक्ती को प्राप्त करने के बाद में भूल जाते हैं इश्वर का अनुसरन करना तो इसलिए जीवन में कभी भी ऐसा कोई कारे ना करें जिससे आपकी इश्वर की भक्ती जो आपको प्राप्त हुई है व्यचिन जाए तो चलते हैं तीसरी अद्बुद नियम की ओर तीसरी अद्बुद बात महराजी क्या कहते हैं महराजी कहते हैं कि यदि आपने अपनी सद्बुद्धी सन्मत्ती के मार्ग पर चलने के साथ ग्यान की प्राप्ती कर ली है चाहे अर्थ ग्यान की प्राप्ती हो चाहे जीवन के सत्य की ग्यान की प्राप्ती हो ग्यान किसी भी स्वरूप में हो सकता है किसी भी तरह का ग्यान प्राप्त करने के बाद यदि आप उस ग्यान से सफलता प्राप्त कर लेते हैं और बाद में उस सफलता के मद में उस प्रा बिल्कुल ना करें और कहा जाता है मारे साश्त्रों में यही बात लिखी है कि ग्यान का जितना भी आपने अरजन किया है उस ग्यान को दूसरों तक प्रेशित करना भी आपकी जिम्मेदारी होती है क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि मेरे दौरा अरजित किया हुए ग्यान को य इसलिए जीवन में जो भी ग्यान का आपने अर्जन किया है उसको दूसरों के साजा करना मत भूले तो इसलिए आपको ऐसा कोई कार्य नहीं करना है जिससे आपको इश्वर से प्राप्त हुई जो यह अदबुद चीजें हैं अदबुद बाते हैं इनको कभी भूल ना जाए अब चलते हैं हम चोथे और अंतिम महराजी की सबसे अदबुद बात कियों जो आपके लिए महराजी ने बताई है वे यह है कि यदि आपको इश्वर की कृपा के चलते सेवा का भाव मन में जागरित यदि आपके हो गया है सेवा का भाव वैसे तो बहुत कम लोगों के मन में जागरित होता है क्योंकि जो लोग अपने जीवन के अलावा अन लोगों के लिए अपने जीवन को समर्पित करते हैं ऐसे लोगों की संक्या आज के समाज में बहुत कम है या ना बराबर ही है लेकिन मान लीजिए आपको इश्वर की भक्ति के चलते सेवा का भाव यदि इश्वर आपको प्रदान कर देते हैं तो इस सेवा के भाव को सदेव दूसरों की साहता में लगाने का प्रयास करें और यह सदबुद्धी भी महाराजी आपको देते हैं क्योंकि महाराजी की मुख्य सिक्षाओं का जो स्थ आप भी समाज के लिए चिंतित हैं तो इस भाव को कभी भी अस्त मत होने दीजेगा क्योंकि ये भाव इतना चमतकारिक होता है जैसे ईश्वर की अमूग कृपा है जिस व्यक्ति के जीवन में एक बार आ गई अमूग भक्त का पूरे जीवन का उधार कर देती है ऐसे ही हो पाएगा इसलिए इन भाव को इन बातों को कभी भी जीवन में नकारत्मक मत बनाईएगा इन चारों बातों का यदि आपको जीवन में एक भी बिंदू अपने जीवन में शामिल होता हुआ दिखे तो उसे सिंचित कीजिए और जीवन भर उसका साथ निभाईए तो डेशह करते हैं आज का इक्रमाक आपको पसंद आया होगा इसी कामना के साथ विदा लेने का समय भी आ गया है विदा लेने झाल झाल